नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं नर्सिंग तथा पैरामेडिकल भर्ती। आठ भर्तियों के लिए कल का दिन सबसे महत्वपूर्ण होने वाला है और यदि आप लोग घर पर ही बैठे रहेंगे और कल भी संख्या यदि 500, 700 या 2000 तक भी रही तो निश्चित तौर पर यह मान के चलिए आपके बुरे दिन शुरू होने वाले हैं। बहुत कड़ा वीडियो है और इसमें वो वो बातें बताई जाएंगी आप लोगों को, और अगर उन बातों को सुनने के बाद भी अगर असर नहीं होता है तो फिर भूल जाइए नौकरी इन आठ कैडर्स की। बिल्कुल स्पष्ट बात। और अगर आप लोगों का ये सवाल ये होगा कि आप तो कहते थे भर्तियों में ये नहीं होगा वो नहीं होगा, तो देखिए दोस्तों अभी तक ऐसा हुआ भी नहीं है और यदि आप लग नहीं चेतेंगे तो वैसा भी हो सकता है जिसकी परिकल्पना आपने की नहीं होगी। आठ भर्तियाँ, आठ भर्तियों का आंदोलन आज पाँचवें दिन भी जारी है। 22 जनवरी भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा का दिन और पूरे देश में खुशी का माहौल, लेकिन 20,546 अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनके लिए ये जो खबर है बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, अगर आप लोग कल यानी कि 23 जनवरी 2024 को यदि सीफू जयपुर नहीं पहुंचते हैं तो ये तय मान के चलिए कि आप लोगों का नियुक्ति तो भूल जाइए, आप लोगों को नए सिरे से कुछ और करना पड़ सकता है। इस बात का भी ध्यान रखें, अपने ऑप्शंस जो हैं तैयार रखें यदि अगर आप लोग कल नहीं पहुंचते हैं तो। ठीक है ना, ऑप्शंस का मतलब ये है अपनी तैयारी कर लें, किसी और भर्ती की तैयारी कर लें। यदि अगर कल दस हज़ार भीड़ नहीं होती है तो ये मान के चलो आपकी भर्तियों पर बड़ा संकट है। ठीक है दोस्तों, और नहीं आओगे तो आपका ही नुकसान होगा, मेरा कोई नुकसान नहीं होगा। और मैंने लगातार अपने दिल से उस हद तक आप लोगों का सपोर्ट किया है जिस हद तक कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जो हैं नहीं करते हैं। मैंने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। आप लोगों को जिस दिन से आंदोलन का ऐलान किया गया था उस दिन से लगातार हर तरीके से विनम्र निवेदन मैंने किया, कड़ी कड़ी बातें मैंने बोली, लेकिन सारा नतीजा सिफर, जीरो। और 200-500 लोग जो हैं वहाँ पर बैठे हुए हैं और 20,000 में से अगर 200-500 लोग अगर हम निकाल लें, यार तुम 1,000 निकाल लो, चलो 1,000 लोग धरने पे हैं तो साढ़े उन्नीस हज़ार घर पर रसगुल्ले खा रहे हैं। ये बड़े शर्म की बात है। ठीक है ना दोस्तों, ये बड़े शर्म की बात है कि साढ़े बीस हज़ार लोगों में से 500-700 लोगों को नौकरी चाहिए, बाकी सिर्फ पता नहीं किस काम के लिए इस पृथ्वी पर आए। वेरिफिकेशन होता या कोई और चीज़ होती तो लोग उड़ कर के चले जाते हैं। मैंने वो दौर भी देखा है, मैंने वो दौर भी देखा है। आप लोग अगर परिस्थितियों का बहाना देते हो ना कि सर्दी है, पति ने नहीं भेजा, पत्नी ने नहीं भेजा, बच्चे छोटे हैं, सास ससुर बीमार हैं, घर में शादी है, या कोई कैजुअल्टी हो गई है घर में, उन बहानों को तो अगर आप लोग जोड़ने लगेंगे तो साल के तीन सौ पैंसठ दिन भी आप लोग फ्री नहीं रह सकते। मैंने वो दौर देखा है जब कोविड की पहली वेव, कोविड की पहली वेव बहुत चरम पर थी, जब लॉकडाउन लगा हुआ था, ठीक है ना, क्या लॉकडाउन लगा हुआ था, टोटली सब कुछ बैन था। उस वक्त पर साढ़े बारह हजार, कितने, साढ़े बारह हजार में से आप लोग छत्तीस सौ कम कर दीजिए, यानी कि नौ हजार एएनएम और जीएनएम के अभ्यर्थी, टोटली लॉकडाउन था पूरा देश में। तब नौ हजार अभ्यर्थी ज्वाइन करने पहुंच गए थे। क्या ज्वाइन करने पहुंच गए थे? अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार बीस, उनतीस, अट्ठाईस को लिस्ट आई थी, उनतीस अप्रैल, तीस अप्रैल, एक मई, दो मई, तीन मई, पाँच दिन में सब लोगों ने नौ दस हज़ार लोगों ने ज्वाइन कर लिया था। और कैसे ज्वाइन किया था पता है? गाड़ियाँ कर करके, ठीक है, गाड़ी कर करके, पर्सनल गाड़ी जिस पे स्टिकर लगा हुआ था, परमिशन लेके जब जाते थे लॉकडाउन में, आप लोगों ने भी देखा होगा दौर कि कहीं जाते थे तो परमिशन लेनी पड़ती थी ऐप पे, और ज्वाइनिंग के लेटर उन्हें दिखाने पड़ते थे। जब पहली वेव थी, खतरनाक वेव थी, लेकिन उस वक्त नियुक्ति चाहिए थी। लेकिन यहाँ अगर नियुक्ति से दो कदम पहले किसी को बुलाया जा रहा है तो लोग दुबके बैठे हैं घरों में, जो कि कहीं से भी सही नहीं है। दोस्तों, हमारा कुछ नहीं जाने वाला। आप ये समझते हो कि मुझे कोई, आपको कहने से कोई स्पेशल बेनिफिट्स हो जाएगा, बिल्कुल भी बेनिफिट्स नहीं है, ठीक है। ये चैनल मेरा है, आप लोगों का प्यार सपोर्ट मिलता है, ठीक है, कोई और का मिलेगा, ठीक है, कोई और का मिलेगा यदि आप नहीं होंगे तो। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मैं चैनल चलाने के लिए आ रहा हूँ। ऐसे तो पाँच दिन हो गए, चाहता तो मैं भी वहाँ पर बैठ करके और लाइव चला सकता था, क्योंकि मेरी अपनी भाई नौकरी है और उस नौकरी से बढ़ करके मैं कुछ भी नहीं मानता, इसलिए मैं तो देखिए बिल्कुल भी नहीं जा पाऊँगा वहाँ पे। हाँ, लेकिन मैंने पूरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, ट्विटर पर आप लोगों को लेके के लिए हर दिन ट्वीट कर रहा हूँ, इंस्टाग्राम पर आप लोगों को पोस्ट कर रहा हूँ, खबरें आप तक पहुँचा रहा हूँ, जो मेरे मन के अच्छे बुरे विचार हैं वो आप तक पहुँचा रहा हूँ, लेकिन नतीजा है जीरो। और आप लोग घर पर बैठ करके कमेंट करते हैं कि ये सिफू अच्छा नहीं कर रहा, सरकार अच्छा नहीं कर रही। आप लोग कितना अच्छा कर रहे हैं, अपनी गिरेबा में झांकिए कि क्या 500 लोगों को नियुक्ति चाहिए, क्या 600 लोगों को नियुक्ति चाहिए। जो बहनें वहाँ पर बैठी, क्या उनके माँ बाप नहीं हैं? क्या वो शादीशुदा नहीं होंगी? क्या उनके पति नहीं होंगे?
या जो लोग वहाँ पर बैठे हैं उनकी पत्नियाँ नहीं होंगी, ठीक है, या उनके छोटे बच्चे नहीं होंगे। आप सब अट्ठाईस, उनतीस, तीस, बत्तीस साल के लोग हो तो सबकी बच्चे भी हैं, माता-पिता भी हैं, हर परिस्थिति आपके घर में है, लेकिन बस आपके लिए तो कोई और ही कर दे, पका पकाया भोजन आप लोग खाना जानते हैं, बस यही चीज़ है। ये खबर है, देख लीजिए यहाँ पर कलश यात्रा निकाली गई भगवान श्री राम का जो आज प्राण प्रतिष्ठा थी, विराजमान किया गया मंदिर में अयोध्या में। तो यहाँ पर अभ्यर्थियों ने, देखिए कितने अच्छे अभ्यर्थी हैं ये, कितने अच्छे लोग हैं, संस्कारी लोग हैं कि आज इन्होंने वो तरीका अपनाया है जिससे सरकार पर असर पड़े। कलश यात्रा जिस तरीके से पूरे देश में आयोजन हो रहे हैं, दीपावली के तौर पर मनाया जा रहा आज का दिन, तो इन अभ्यर्थियों ने भी आज झालाना में धरना तो जारी है, साथ ही प्राण प्रतिष्ठा के दिन आज कलश यात्रा भी निकाली है। ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं चिकित्सा विभाग की आठ भर्तियों को जल्द पूरा करने की मांग, प्राण प्रतिष्ठा के दिन इन्होंने सीपू संस्थान के बाहर कलश यात्रा निकाली है, हवन भी किया है। और आप जो घर बैठे उन्होंने क्या किया है? कुछ नहीं किया है। ठीक है, और अगर करेंगे, दिवाली आप लोगों के लिए जब होगी जब <clears throat> आपको ये नौकरी मिलेगी, आपके जीवन में खुशियां आएंगी और आपका जो जीवन है जितने भी वर्ष का है, जब हर साल आप लोग अपने बच्चों को अच्छे से पढ़ा पाएंगे, अपने माता-पिता का सपना पूरा कर पाएंगे, खुद की ज़रूरतें पूरी कर पाएंगे खुद के पैसों से, अब तक माँ-बाप के पैसों से पूरा करते आए थे, तो आपके लिए दिवाली तब होगी। मैं ये नहीं कहता कि आज का दिन मत सेलिब्रेट करिए, बिल्कुल करिए साथियों, बिल्कुल करिए, दीपावली भी मनाइए, लेकिन एक तरफ उस चीज़ को मत भूलिए जिससे आपके घरों के दिए कई सालों तक जलते रहेंगे, कई पीढ़ियां, एक महिला जो है नौकरी लगती है तो कई पीढ़ियां उसकी शिक्षित हो जाती हैं। ठीक है, लेकिन आप लोग घर पर बैठे हैं, मौज में बैठे हैं। सबसे शर्मनाक बात तो यह है, मौज में बैठे। अरे यार, ये भी मानते हैं कि बीस हज़ार पाँच सौ छियालीस सब के सब नहीं आ सकते, बिल्कुल मैं एग्री करता हूँ, लेकिन कम से कम चार पाँच हज़ार लोग तो होने चाहिए ना, लेकिन वो भी नहीं है। सबको बस एक चिंता सता रही कि क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। दोस्तों, कल का दिन बड़ा महत्वपूर्ण है। मैं इसलिए कह रहा हूं कल का दिन महत्वपूर्ण है क्योंकि कल और परसों ये दो दिन में, क्योंकि 25 तारीख को माननीय जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी वो जयपुर आ रहे हैं, ठीक है, तो उससे पहले सरकार इस मैटर को निपटाने की कोशिश करेगी। तो कल और परसों, या तो मैं तो कहता हूं कल कल ही आ जाओ यार, ज़्यादा से ज़्यादा यही कर सकते हैं आप लोगों के लिए। कल कल आ जाओ, कल संख्या बड़ी आएगी तो बीजेपी के और कोई मंत्री वगैरह भी वहाँ पर आ सकते हैं। अनऑफिशियल रूप से जानकारी बता रहा हूँ, ऑफिशियल नहीं है। तो आप लोग आएंगे तो भीड़ दिखेगी, और भीड़ दिखेगी तो सरकारों पर भीड़ से ही असर पड़ता है। 200 लोग तो चाहे छः महीने बैठ गए ना तो भी कुछ नहीं होना, और अगर पाँच सात दस हज़ार बारह हज़ार लोग अगर बैठ जाएंगे एक दिन के लिए या दो दिन के लिए, तो निश्चित तौर पर आप लोगों का सोल्यूशन निकल करके आएगा। ठीक है ना साथियों, अब जैसा आपको उचित लगे वैसा आप लोग कर लीजिए। और कम से कम उन लोगों को भी शर्म आना चाहिए जो जयपुर सिटी के हैं, जो जयपुर सिटी के हैं और जो सिटी के सिटी में होकर के भी नहीं आ सकते। <clears throat> तो दोस्तों बहुत सारी बातें हैं, करने को तो चार घंटे बोल दूंगा मैं, ना एनर्जी की कमी होगी ना मेरे पास शब्दों की कोई कमी है। बस कमी है एक चीज़ की, खलती है कि आप लोग संजीदा क्यों नहीं हैं। जो खुशियां आप लोगों को मिली थी सितंबर के महीने में, अक्टूबर के महीने में, उन खुशियों पर अगर ग्रहण लग जाएगा आपके घर बैठने से, तो किस तरीके के लापरवाह लोग हैं आप। दोस्तों मैं नहीं कहना चाहता कि आप लोग इस तरीके से लापरवाह हो, शर्मिंदगी की बात है, लेकिन परिस्थितियां ऐसी जनरेट हुई हैं कि ये कहने के बाद अगर मेरी बातों से अगर 20 लोग भी चले जाते हैं तो मैं ये मानता हूं कि हाँ मेरी बातों का असर हुआ है। और मैं तो सबसे कहता हूं कि आप लोग अगर कल परसों और तरसों नहीं पहुंचेंगे तो फिर घर पर ही रहना, फिर कुछ नहीं होगा इन भर्तियों का। ठीक है भाई, क्लियर बात है, स्पष्ट बात यह है। और जो मेरे साथी बड़े छोटे भाई बहन सिफू में धरना दे रहे हैं, जो आंदोलन में बैठे हैं, उन सबको मेरा बिग सैल्यूट। आप सबके उत्तम स्वास्थ्य की मैं कामना करता हूं कि आप ऐसे ही लड़ते रहें, आपका संघर्ष जाया नहीं जाएगा, आपको सफलता भी मिलेगी। ये उन लोगों के लिए कह रहा हूं जो सिफू के बाहर पिछले पाँच दिन से मौजूद हैं और जो घर पर बैठे हैं उनके लिए एक ही बात कहूँगा, यदि आप लोगों को अपना जीवन प्यारा है, नौकरी प्यारी है, अपने बच्चों का फ्यूचर प्यारा है, तो कल पधार जाना। और कल संख्या अगर नहीं बढ़ती है, यही कोई हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ लोग होंगे, तो देखिए भाई कल के बाद हमसे न हम आपसे कुछ कहेंगे इस आंदोलन को लेकर के। जो खबरें मीडिया में आएंगी उन पर मैं वीडियो बना दूंगा। बाकी मैं कल के बाद ये भी नहीं कहूँगा कि आप लोग इस आंदोलन में आइए या कुछ करिए, इन भर्तियों का क्या होगा। टोटली पूरी तरीके से हम कल आपको सीमित कर लेंगे यदि कल पाँच से सात हज़ार की संख्या नहीं होती है तो। मैं तो कहता हूँ बीस के बीस आ जाओ तो एक दिन में सरकार के पसीने सर्दियों में भी छूट जाएंगे, लेकिन ऐसा संभव नहीं होगा। अगर पाँच सात हज़ार लोग भी आ जाते हैं, दस हज़ार लोग भी आ जाते हैं, तो मैं ये दावे के साथ कहता हूँ दोस्तों आपका सोल्यूशन कुछ निकलेगा। यदि नहीं आओगे, कल भी वही हज़ार आठ सौ की भीड़ रही तो ये धरना लंबा चलता रहेगा और एक दिन आखिर धैर्य टूटता है, ठीक है, क्योंकि आप लोगों के हालात जिस तरीके से घर बैठने वालों के मैं देख रहा हूँ, तो वो जो लोग बैठे हैं जयपुर में बेचारे प्रदर्शन कर रहे हैं, उनके भी संबल को जो है ठेस पहुंचती है, उनका भी धैर्य टूटता है। जब देखते हैं कि यार बीस हज़ार लोग हैं, हम पाँच सौ यहाँ बैठे हैं, साढ़े उन्नीस बीस हज़ार लोग हैं, वो घर पर ही बैठ बैठे हैं, हम किसके लिए लड़ रहे हैं? तो उन लोगों की कम से कम ताकत बनिए और आप लोग पधारिए साथियों। मेरा तो आप लोगों से यही विनम्र निवेदन है। बाकी आप क्या सोचते हैं वो बाद की बात है। और ये मान के चलो, नियुक्ति तो भूल जाओ फिलहाल, ठीक है, दो चार दिन के लिए नियुक्ति भूल जाओ, इन भर्तियों को बचा लो, यही सबसे बड़ी बात होगी, ठीक है ना। कड़े शब्दों में भी बोल दिया है। और इस वीडियो में अगर किसी को किसी बात का बुरा लगे तो भाई माफ़ी, ठीक है, अपने खुद के विचार थे, कहीं से कॉपी पेस्ट मैं करता नहीं हूँ विचारों की, बहुत सारा विचार है, ठीक है, कितने घंटे बुलवा लो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों बुरा लगे तो माफ़ी और अच्छा लगे भाई तो आ जाना कल, ठीक है। आप लोगों को वहाँ पर कोई परेशानी नहीं होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, इतना मैं कह रहा हूँ। आप लोगों के जो भी भाई बहन हैं, बड़े छोटे, वहाँ पर जो आंदोलन कर रहे हैं वो बहुत कोऑपरेटिव लोग हैं और लगातार उनका संघर्ष जारी है। आप लोग भी उस संघर्ष की आहुति में योगदान दें और अपने जीवन को सुधारिए, ठीक है साथियों। जय हिंद, जय भारत।